Video शुरू करने से पहले सॉरी फ्रेंड्स, बहुत दिनों से हमने वीडियो अपलोड नहीं की है क्योंकि चैनल का कुछ इशू हो गया था। तो आज हम बात करने वाले हैं ashish chanchlani, bhuvan bam, CarryMinati, amit bhadana, Flying Beast के बारे में। तो पहले हम बात करेंगे ashish chanchlani के बारे में। आज फादर्स डे है तो उन्होंने इस पर अपने आईजी अकाउंट में अपने पापा के साथ पिक्चर शेयर की है और जिसमें लिखा है, just wanna say thank you, see कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया आपने अपने सपोर्ट से। अच्छी ज़िंदगी तो बचपन से दी, उसके साथ अच्छी सीख और उड़ने का मौका भी दिया। ज़िंदगी में कितना भी बड़ा स्टार बन जाओ, आपकी तरह हीरा कभी नहीं बन पाऊंगा। Happy Father's Day, I love you very much. साथ ही उन्होंने अपने आईजी स्टोरी में भी अपडेट किया और कहा अपने फैंस को, happy Father's Day to every dad out there, मेरा प्यार देना आपके पापा को। इसके साथ साथ ashish chanchlani ने अपने आईजी स्टोरी में ये भी पोस्ट किया, some people in my life too naive to trust them easily. How embarrassing is it when you talk so highly about someone who ends up disappointing you. Give my heart out to them. I wonder do such people have a good sleep during night. तो शायद ashish chanchlani ने यहाँ पे उन लोगों के बारे में पोस्ट किया है जिन पर विश्वास नहीं किया जा सकता। आप देख सकते हैं स्क्रीन पर एक्चुअली उन्होंने क्या कहा ऐसे लोगों के लिए। नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं bhuvan bam के बारे में। उन्होंने भी फादर्स डे में अपने आईजी अकाउंट में ये पिक शेयर की है जिसमें वे खुद ही फादर फिगर और बेटे बने हैं। और इस पोस्ट में उन्होंने अपने फैंस से पूछा है कि तुम्हें पता है तुम किसके बाप हो। I must say Bhuvan Bam has good sense of humour. Next हम बात करने वाले हैं carryminati के अचीवमेंट पर। carryminati का चैनल इंडिया में 26 रैंक पे है और वो जल्दी ही वर्ल्ड में टॉप 100 चैनल्स में आने वाले हैं। आप देख सकते हैं कि अभी उनका चैनल 135th पोजीशन में है according to subscribers, and if we compare subscribers with Vanoss Gaming जो फिलहाल 100 पोजीशन में है, is having 25.1 million subscribers. तो आप देख सकते हैं कि carryminati कितने करीब हैं 100 पोजीशन के। नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं amit bhadana के बारे में। उनकी नेक्स्ट वीडियो ऑन बेरोजगार बैचलर पार्ट 2 आ रही है, जिसका छोटा सा क्लिप उन्होंने अपने आईजी अकाउंट में पोस्ट किया है और पूछा है अपने फैन से कि कब ये वीडियो चैनल पे अपलोड किया जाए। साथ ही amit bhadana ने पिंक विला में एक इंटरव्यू दिया है उनके यूट्यूब जर्नी और स्ट्रगल को लेकर। तो फाइनली हम बात करेंगे flying beast के बारे में। उन्होंने अपने यूट्यूब चैनल पर 3 मिलियन सब्सक्राइबर अचीव कर लिया है और जिस पर उन्होंने एक वीडियो भी अपने चैनल पर अपलोड की है। So my hearty congratulations to Flying Beast. तो आज के लिए इतना ही। We will be back soon with new updates.